Radhe मेरी स्वामिनी, मैं राधे को दास। जन्म जन्म मोह दीजियो श्री वृंदावन वास। राधा तू बड़ भागिनी, कौन तपस्या कीन। तीनों लोक के नाथ है, सो तेरो आधीन। जय राधा माधव कुंज बिहारी।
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 गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
जय राधा माधव कुंज बिहारी।
जय राधा माधव कुंज बिहारी।
Yashodanandan Vraj Jan Ranjana
Yashodanandan Vraj Jan Ranjan,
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 Yamuna Tira Vanachari
Yamuna Tira Vanachari,
Yamuna Tira Vanachari
Yamuna Tira Vanachari,
Jai Radha Madhav Kunj Bihari.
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 Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
प्रेम से गाइए। Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal.
Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal.
प्रेम से गाइए। Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal.
Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal.
Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, Gopal Nandlal, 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 Gopal Nandlal.
Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Krishna Govind Govind Gopal Nandlal, Radhe Govind Govind Gopal Nandlal.
Radhe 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाले राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे,
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे,
हाँ राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे,
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
हमारो धन राधा श्री राधा श्री राधा।
हमारो धन राधा श्री राधा श्री राधा,
परम धन राधा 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 राधा।
परम धन राधा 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 राधा,
परम धन राधा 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 राधा।
परम धन राधा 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 राधा।
हमारो धन राधा श्री राधा श्री राधा।
हमारो धन राधा श्री राधा श्री राधा,
जीवन धन राधा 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 राधा।
जीवन धन राधा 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 राधा
जीवन धन राधा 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 राधा।
जीवन धन राधा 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 राधा।
हमारो धन राधा श्री राधा श्री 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 राधा।
राधे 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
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 हाँ राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
बोलो राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
बोलो राधे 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 राधे। जतीपुरा में, गोवर्धन में, दान घाटी में, पाप मोचन कुंड में, संकर्षण कुंड में, गोविंद कुंड में, भैरव कुंड में, गौरी कुंड में, पुछरी का लोटा, कुसुम सरोवर, श्याम कुटीर में, नारद कुंड में, ग्वाल पोखरा, हरि गोकुल में, रमण रति में, बाके बिहारी, सने बिहारी, मदन मोहन जी, गोपीनाथ जी, राधा दामोदर, राधा विनोद जी, साक्षी गोपाल जी, राधा माधव, राधा वल्लभ, राधा विनोद जी, राधा दामोदर, राधा वल्लभ, युगल किशोर जी, राधा रमन जी, अष्टसखी जी, केशव देव जी, द्वारकाधीश जी, पिपलेश्वर महादेव, रंगेश्वर महादेव। राधे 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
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 हाँ राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे।
बोलो राधे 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 राधे। वृंदावन में सुनरत गांव में काली जहाँ पर पान गली में मान गली में कुमन गली में कुंज सेवा में प्रेम गली में श्रृंगार घाट में चीर घाट में केशी घाट में निधि वन में वंशीवट में ज्ञान गोदरी ब्रह्मा कुंड में अटल वन में निहार वन में गोपाल वन में वेणुकोप में निकुंज वन में राधा वन में झूलन वन में भांडीर वन में मधुवन में सूर्य घाट में युगल घाट में विहार घाट में अंधेर घाट में पानी घाट में केली कदम में मथुरा जी में जन्मभूमि में गोपेश्वर में विश्राम घाट में स्वामी घाट में मधुकुंड में अक्रूर भवन में तालवन में कुमुदवन में तरिया जी में बराई गांव में करुण गोविंद में केसरी गांव में पौलावन में शकन गांव में संतान कुंड में तेरा गांव में इंद्र कुंड में ऐरावत कुंड में सुरभि कुंड में। राधे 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 बरसाने वाली राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे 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 बरसाने वाली राधे।
जय हो। राधे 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 बरसाने वाली राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे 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 बरसाने वाली राधे।
काहे को तरसावे रे लाला मोहे, काहे को तरसावे, है मेरे घर कब हुन आवे सावरिया मोहे काहे को तरसावे। है मेरे घर कब हुन आवे सावरिया मोहे काहे को तरसावे।
मेरे घर कब न आवे सावरिया मोहे कबहु न तरसावे।
काहे को तरसावे रे लाला मोहे, काहे को तरसावे।
काहे को तरसावे रे लाला मोहे, काहे को तरसावे।
ए मेरे घर, ए मेरे घर, ए मेरे घर कबहु न आवे सावरिया, मैं काहे को तरसावे।
मेरे घर कबहु न आवे सावरिया, मोहे काहे को तरसावे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
राधे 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 बरसाने वाली राधे, राधे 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 बरसाने वाली राधे।
नाम महाधन है अपनो, नहीं दूसरी संपत्ति और कमानी। नाम महाधन है अपनो, नहीं दूसरी संपत्ति और कमानी। छोड़ अटारी अटा जग की, हमको कुटिया ब्रज माही बनाने,
हमको कुटिया ब्रज माहे बनाने,
हमको कुटिया ब्रज माही बनाने।
हमको कुटिया ब्रज माहे बनाने।
टूक मिले रसिकों की सदा, और पीबन को यमुना जल पानी। टूक मिले रसिकों की सदा, और पीबन को यमुना जल पानी। हमें और न की परवाह नहीं, अपनी ठकुरानी श्री राधिका रानी,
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 अपनी ठकुरानी श्री राधिका रानी।
अपनी ठकुरानी श्री राधिका रानी।
हाँ राधा गोपाल राधा गोपाल राधा गोपाल राधे,
राधा गोपाल राधा गोपाल राधा गोपाल राधे,
राधा गोपाल राधा गोपाल राधा गोपाल राधे,
Radha Gopal Radha Gopal Radha Gopal Radhe.
Krishna Balram Krishna Balram Krishna Balram Jai Krishna Balram.
Krishna Balram Krishna Balram Krishna Balram Jai Krishna Balram.
Jai Krishna Balram Krishna Balram Krishna Balram Jai Krishna Balram.
Jai Krishna Balram Krishna Balram Krishna Balram Jai Krishna Balram.
हाँ गौर निताय जय गौर निताय गौर निताय जय गौर निताय।
गौर निताय जय गौर निताय गौर निताय जय गौर निताय।
गौर निताय जय गौर निताय गौर निताय जय गौर निताय।
गौर निताय जय गौर निताय गौर निताय जय गौर निताय।
Prabhupada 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 Srila Prabhupada.
Prabhupada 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 Srila Prabhupada.
Jai Prabhupada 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 Srila Prabhupada.
Prabhupada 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 Srila Prabhupada.
Jai Jai Prabhupada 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 Prabhupada.
Jai Jai Prabhupada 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 Prabhupada.
Nitai Gaur Hari बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
निताय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
युग धर्म हरिनाम संकीर्तन की, श्रील प्रभुपाद की जय। आराध्यो भगवान ब्रजेश तनय तद्धाम वृंदावन रम्या काचिदुपासना ब्रजवधू वर्गेण या कल्पिता।
श्रीमद्भागवतं प्रमाणममलं प्रेमापुमर्तो महान। श्री चैतन्य महाप्रभो मतमिदं तत्रादरो नः पर। श्री चैतन्य महाप्रभु मतमिदं तत्रादरो नः पर। वंशी विभो शीतकरा नवनीरदाभा पीताम्बरदरुणबिं बफलधरोष्ठा पूर्णेन्दुसुन्दरमुखा अरविन्दनेत्रा कृष्णात् परं किमपि तत्त्व अहं न जाने। कृष्ण त्वदीयपदपङ्कजपञ्जरान्ते अद्यैव मे विशतु मा नसराजहंस। प्राण प्रयाण समये कफवात पीते कंठावरोधन विदो स्मरण कुतस्ते। करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। जिहवे पिबत्स्वा मृतमेत देव, गोविंद दामोदर माधवेति। जय जय श्री राधा रमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। श्री कृष्ण चंद्र भगवान की। अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ की ओर से प्रस्थापित श्रीमद् भागवत सप्ताह के अंतिम एवं सप्तम सत्र में हार्दिक स्वागत करते हैं। परम सौभाग्य, गत 6 दिनों से कृष्ण प्रेम प्रदान करने वाली श्री भगवत कथा का हम श्रवण कर रहे हैं। श्री सुखदेव गोस्वामी भागीरथी की पवित्र धारा पर बैठकर महाराज परीक्षित को श्रीमद् भागवत कथा का श्रवण करा रहे हैं। नवम स्कंद में सूर्यवंश और सोमवंश में जन्म लेने वाले राजा महाराजाओं की कथा सुनाई। गत सत्र में हमने श्रवण किया किस प्रकार से सूर्यवंश में अनेक महान प्रतापी राजा हुए और उसी सूर्यवंश में साक्षात भगवान श्री रामचंद्र का जन्म हुआ।
भगवान श्री रामचंद्र के चरित्र विश्वविख्यात है। आचार्य गण कहते हैं रामायण शतकोटि अपारा, 100 करोड़ लोगों ने रामायण लिखी है। जन जन के हृदय में भगवान श्री रामचंद्र का स्थान है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान है। संतों के समाज में प्रश्न उत्पन्न हुआ, राम और कृष्ण में क्या अंतर है? वैसे राम और कृष्ण में कोई अंतर नहीं, लेकिन थोड़ा सा अंतर है। राम कृष्ण दो एक है, अंतर नाही निमेष। राम कृष्ण दोनों एक है, अंतर नाही निमेष। थोड़ा भी अंतर नहीं है राम और कृष्ण में, परंतु दोनों में कुछ भेद है, कुछ असमानता है। और वो क्या है, ध्यान से सुनिए। राम कृष्ण दोनों एक है, अंतर नाही निमेष। इनके नयन गंभीर है, भगवान राम के नयन गंभीर है, इनके चपल विशेष। दोनों में अंतर क्या है? भगवान राम के नयन बिल्कुल गंभीर है, गंभीर मुख मुद्रा है, मर्यादा पुरुषोत्तम है, अनेकों प्रकार की मर्यादा में बंधे हुए हैं। और ये सांवरी सलोनी सूरज जो खड़ी है ना हाथ में बांसुरी लेकर, इसके नयन का कोई ठिकाना नहीं है। राम के नयन गंभीर हैं, इनके चपल विशेष। और इनके नयन कैसे हैं? सीधा कभी देखते ही नहीं है, न सीधा खड़े रहते हैं, न सीधा देखते हैं। इनकी कृपा भी टेढ़ी है, ये पूरे रूप से टेढ़े हैं। और इसीलिए इनका एक नाम हो गया बांके बिहारी, बिल्कुल बांके हैं।
गोपियों के सामने देखते भी हैं तो बिल्कुल टेढ़ी नजर करके, और एक चितवन चली गई तो गोपियां घायल हो जाती हैं। और कृष्ण इतने टेढ़े हैं, इतने टेढ़े हैं, जब गैया चराने के लिए वन में जाते हैं और जाते जाते किसी गोपी को देख लिया, गाय और बछड़े तो बेचारे भोले भाले होते हैं, लेकिन कहते हैं ये बछड़ा साला बिगड़ गया है, बछड़ा मानता नहीं है, बिगड़ गया है, गली में चला जाता है। वो बेचारा सीधा जा रहा है, लेकिन ये बछड़ा मानता नहीं है, गली में चला जाता है, गली में चला जाता है। जानबूझकर जबरदस्ती बछड़े को गली में लेकर चले जाते हैं और गोपी को देख लेते हैं। तो दोनों में यही अंतर है, एक है लीला पुरुषोत्तम और एक है मर्यादा पुरुषोत्तम। भगवान श्री रामचंद्र पूर्ण रूप से मर्यादा में है। भक्तों, हनुमान जी महाराज श्रीमद् भागवतम के पंचम स्कंद में भगवान राम को स्तुति करते हुए कहते हैं, स्तु ही मर्त्य शिक्षणम रक्षावदा एव न केवलम विभो। आप क्या यह मानते हैं कि भगवान राम का जन्म रावण को मारने के लिए हुआ था? साक्षात हनुमान जी महाराज, अब भगवान राम के विषय में हनुमान जी से ज्यादा कौन जान सकता है, है? साक्षात भगवान रामचंद्र के दूत हैं, सेवक हैं। कहते हैं भगवान राम का जन्म रावण आदि असुरों को मारने के लिए नहीं हुआ। विचार कीजिए, जो भगवान अपने धाम में बैठे बैठे अपनी आंख के इशारे से ब्रह्मांड के ब्रह्मांड का प्रलय कर सकते हैं, उस एक ब्रह्मांड में रहने वाले दो पांच असुरों को मारने के लिए भगवान को आने की जरूरत है? कभी नहीं। वो तो अपने धाम में बैठे बैठे भी रावण आदि असुरों को मार सकते हैं। भगवान राम इस पृथ्वी पर आए हैं, मर्त्यवतारस्तु ही मर्त्य शिक्षणम। ये मृत्यु लोक में रहने वाले समस्त मनुष्यों को अपने आचरण से शिक्षा देने के लिए, स्वयं अपनी लीला से, अपने आचरण से जगत को शिक्षा देना चाहते हैं।
किस प्रकार से एक पुत्र को अपने पिता के प्रति कर्तव्य निभाने चाहिए। यदि पिता धर्म संकट में फंसे हो तो 14 साल के लिए वन में भी चले जाना चाहिए, ये भगवान रामचंद्र ने बताया। एक पिता के प्रति क्या कर्तव्य होते हैं, मां के प्रति क्या कर्तव्य होते हैं, एक भाई के प्रति क्या कर्तव्य होता है, पत्नी के प्रति क्या कर्तव्य होते हैं, अपनी प्रजा के प्रति क्या कर्तव्य होते हैं, ये सारे कर्तव्य का पालन भगवान राम ने स्वयं किया और जगत के लोगों को उपदेश दिया। और इसी के लिए भगवान का अवतार हुआ रामचंद्र के रूप में। वैसे तो भगवान राम की लीला विस्तार से रामायण आदि ग्रंथों में पाई गई है, परंतु भागवत में शुकदेव गोस्वामी राम कथा को बहुत संक्षिप्त में कहते हैं, क्योंकि उन्होंने कहा परीक्षित तुम राम कथा तो पहले से जानते ही हो, इसलिए राम कथा संक्षिप्त में सुनाऊंगा और आगे की कथा में विस्तार से सुनाऊंगा। अतः हम भी यहाँ पर राम कथा को संक्षिप्त में ही आपको सुनाएं और केवल राम कथा की झलक आपको दिखा दें। गत सत्र में भगवान राम का जन्म हुआ। जब भगवान श्री रामचंद्र का जन्म हुआ तब उनका दर्शन करने के लिए कैलाश में रहने वाले शिव जी और काकभूषणी जी ये दोनों ब्राह्मण का रूप लेकर आए। भगवान राम का दिव्य दर्शन किए। थोड़े से बड़े होने पर वशिष्ठ जी ने चारों भाई का नामकरण किया। बड़े भाई का नाम राम, छोटे का भरत, उनसे छोटे भाई का नाम लक्ष्मण और सबसे छोटे भाई का नाम शत्रुघ्न। थोड़े बड़े हुए तो राजा दशरथ ने अपने चारों पुत्र को गुरुकुल में भेजा विद्या ग्रहण करने के लिए। रामायणकार लिखते हैं कि भगवान श्री रामचंद्र अन्य तीन भाई मुंडन करके गुरुकुल में जा रहे हैं। क्यों? विद्या प्राप्त करने के लिए। यद्यपि चारों वेद इस भगवान के सांस से प्रकट हुए हैं, जाके वेद श्वास श्रुति चारी, सो हरि पढ़ यह कौतुक भारी।
जिनके सांस से चार वेद प्रकट हुए हैं, उस भगवान को विद्या प्राप्त करने के लिए गुरुकुल में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी भगवान गुरु के पास गए, क्यों? संसार के लोगों को उपदेश देने के लिए कि हम सबको गुरु के पास अवश्य जाना चाहिए। बिना गुरु के भगवान की प्राप्ति नहीं हो सकती। विद्या प्राप्त करके आए। विश्वामित्र यज्ञ कर रहे थे, उस यज्ञ में अनेकों असुर बाधा दे रहे थे। अपने यज्ञ को निर्विघ्न संपन्न करने के लिए महर्षि विश्वामित्र जी राजा दशरथ के वहां पधारे हैं। दशरथ जी ने बहुत सुंदर स्वागत किया और आने का कारण पूछा। जब विश्वामित्र जी ने कहा कि राजन, मेरे वहां यज्ञ में अनेकों असुर बाधा दे रहे हैं, उन असुरों का विनाश करने के लिए मुझे तुम्हारे दो पुत्र चाहिए, राम और लक्ष्मण। इतना सुनते ही राजा दशरथ के हृदय में दुख हो गया। बोले, महाराज आप कहो तो मैं आपके साथ चलूं, आप कहो तो मैं मेरी पूरी सेना को आपके साथ में भेज दूं, आप कहो तो लाखों गाय आपको दान में दे दूं, आप कहो तो मैं स्वयं आपका यज्ञ पूर्ण करा दूं, लेकिन आप मेरे प्राण तुल्य राम और लक्ष्मण को मत मांगिए। महाराज, राम मेरे प्राण है, यदि वो चले जाएंगे तो मैं जीवित नहीं रह पाऊंगा। दशरथ जी ने बहुत ना कहा, परंतु गुरु वशिष्ठ जी के कहने पर उन्होंने बहुत सुंदर बात बताई। राजन, आपके पुत्र का जन्म यज्ञ से हुआ है, यज्ञ की कृपा से हुआ है। वशिष्ठ ऋषि ने श्रृंगी ऋषि को बुलाया और जब पुत्र कामेष्टि यज्ञ कराया तब जाकर अग्नि देवता उस यज्ञ से चरु लेकर प्रकट हुए, भगवान राम का जन्म हुआ। वशिष्ठ जी कहते हैं कि आपके पुत्र का जन्म यज्ञ से हुआ है और जब आपका पुत्र यज्ञ की रक्षा करने के लिए काम में नहीं आएगा तो अन्य कौन से कार्य में सहायता करेगा? अतः आपके पुत्र को भेजिए। राजा दशरथ ने हृदय में पत्थर रखकर राम और लक्ष्मण को भेज दिया। राम और लक्ष्मण गए विश्वामित्र के आश्रम में, निश्चिंत कर दिया, महाराज आप यज्ञ कीजिए, हम दोनों भाई खड़े हैं। विश्वामित्र जी यज्ञ करने लगे। मारीच, सुबाहु और ताड़का ये सारी असुरों की सेना लेकर वहां पर प्रकट हो गए।
भगवान श्री रामचंद्र दिखने में इतने सुंदर थे, कंदर्प कोटि कमनीय विशेष शोभम, करोड़ों करोड़ों कामदेव को भी लोभित करने वाले थे। कहते हैं जब ये मारीच, सुबाहु, ताड़का ये सब आए और भगवान राम की छवि को देखा तो सब असुरों को रोक दिया, रुको रुको, वार मत करना। बोले तो क्या करना है? बोले इस लड़के को हम लंका में लेकर जाएंगे और हमारी लंका के म्यूजियम में रखेंगे, रोज सुबह जगकर इसका दर्शन करेंगे, हमारा दीन सुधर जाएगा। असुर भी भगवान को देखकर मोहित हो गए। बोले हमारे स्वामी रावण के पास लेकर जाएंगे तो हमें इनाम देंगे, कितना सुंदर लड़के को लेकर आए हैं। तो बहुत सुंदर थे भगवान। भगवान ने सर्वप्रथम ताड़का का वध किया। कृष्ण अवतार में सबसे पहले पुतना को मारा, राम अवतार में सबसे पहले ताड़का को मारा। भगवान के इन राक्षसी के मारने का भाव यह है कि सर्वप्रथम इस जगत में असुरों को प्रकट करने वाली शक्ति को मार देना चाहिए। फिर सुबाहु को मारा और भगवान ने मारीच को नहीं मारा, बिना फर का बाण मारा अपने हाथ से, वो मारीच 7 समुंदर पार जाकर गिरा। अनुभव हो गया कि इनकी झपट में नहीं आना चाहिए, है? बिना फर का बाण मारा तो मैं इतना दूर जाकर गिरा, यदि फर वाला बाण होता और अपने सारंग में चढ़ाकर मारा होता तब तो कब का भगवान को प्यारा हो गया। मारीच बस उस बाण से ही सुधर गया। भगवान रामचंद्र और लक्ष्मण के द्वारा विश्वामित्र जी की यज्ञ की रक्षा हुई। भक्तों, ये रामायण संक्षिप्त में मैं सुना रहा हूं। पूर्व में हमने 9 दिन तक राम कथा की थी, जिसमें इन सभी प्रसंगों को हम बड़े विस्तार से सुन सकते हैं, परंतु समय अभाव अतः मात्र आपको स्मरण करा रहा हूं कि भगवान राम की लीला और इन सब लीलाओं का सार आपके सामने प्रकट कर रहा हूं। विश्वामित्र के वहां रुके हैं भगवान राम और उसी समय जनकपुर से बुलावा आया, पत्र आया। राजा जनक अपनी कन्या सीता का स्वयंवर करना चाहते हैं और जनक जी ने कहा विश्वामित्र जी को, आप भी हमारे इस सभा में आइए और हमारे सभा की शोभा बढ़ाइए।
विश्वामित्र जी राम और लखन को लेकर वन के मार्ग से होते हुए जनकपुर जा रहे हैं। भगवान श्री रामचंद्र वन की शोभा देख रहे हैं और वन की शोभा देखते देखते भगवान राम ने एक अद्भुत दृश्य देखा। आश्रम एक दीख मग माही, खग पशु जीव जंतु तह नाही। पूछा मुनि शिला प्रभु देखी, सकल कथा कही विशेषी। भगवान राम ने एक आश्रम देखा, बहुत सुंदर आश्रम था, बहुत सुंदर महल था, लेकिन उस महल में मनुष्य की बात दूर रही, पशु पक्षी और जीव जंतु भी नहीं रहते थे। और उस महल के आंगन में एक स्त्री की मूर्ति बैठी हुई थी। इस स्त्री की मूर्ति पत्थर को देखकर भगवान राम ने अपने गुरुदेव से कहा, गुरुदेव ये क्या है? इस घोर वन में इतना सुंदर आश्रम कोई नहीं रह रहा है और ये पत्थर यहां पर, ये शिला क्या कर रही है? तब विश्वामित्र जी कहते हैं, गौतम नारी शाप बस, उपल देह धरि धीर, चरण कमल रज चाहती, कृपा करो रघुवीर। हे राघव, हे रघुवीर, ये गौतम ऋषि की पत्नी है जिसका नाम था अहल्या। ये पाप के कारण नहीं, अपने पति के श्राप के कारण यहां पर पत्थर बनकर पड़ी। इतिहास बहुत विस्तार से इतिहास सुनाया। पूर्व में अहल्या का जब गौतम ऋषि के साथ विवाह हुआ तब बहुत सुंदर थी। अनेकों देवताओं की इच्छा हो गई कि हम अहल्या के साथ विवाह करें, परंतु ब्रह्मा जी ने अहल्या का विवाह गौतम ऋषि के साथ कराया। गौतम ऋषि रोज सुबह ब्रह्म मुहूर्त में मुर्गे की आवाज को सुनकर जगकर नदी में स्नान करने चले जाते थे। एक दिन इंद्र की दृष्टि बिगड़ी, हृदय में काम वासना उत्पन्न हुई। रात को 2-2:30 बजे इंद्र मुर्गे का रूप लेकर उनका आवाज करने लगा। गौतम ऋषि को लगा कि सुबह का समय हो गया, स्नान करने चले गए और इंद्र गौतम ऋषि का रूप लेकर अहल्या के पास आया और उनसे संग किया। गौतम ऋषि जब नदी के पास गए तो पता चला सुबह नहीं है तो रात हुई है। गौतम ऋषि जब वापस आए तो देखे उन्हीं की जैसा रूप उनके घर से बाहर निकल रहा है। गौतम ऋषि जब घर पर पहुंचे, अपनी पत्नी को पूछे कि यहां पर कौन आया था?
गौतम ऋषि की पत्नी अहल्या अवाक रह गई, बोले ये मेरे पति तो अभी जो चला गया वो कौन है? बेचारी अबला नारी कुछ नहीं बोल पाई। गौतम ऋषि बार बार पूछने लगे कौन था, कौन था, कौन था? पत्थर की तरह खड़ी रह गई। अतः गौतम ऋषि ने श्राप दे दिया कि तुम पत्थर की तरह खड़ी हो, कुछ बोल नहीं रहे हो, जाओ तुम पत्थर बन जाओ। बेचारी पत्थर बन गई। हे रघुवीर राघव, अनेक अनेक युगों से ये नारी यहाँ पर तपस्या कर रही है और आपकी राह देख रही है। राम तुम जाओ और अपने चरण का स्पर्श करो और इस अहल्या का उद्धार करो। गुरु का आदेश मिलते ही भगवान श्री रामचंद्र अपने पवित्र चरण कमल को आगे बढ़ाते हैं और जैसे ही अपना चरण उस नारी के मस्तक के ऊपर रखते हैं, उस पत्थर के ऊपर भगवान की रज पड़ते ही वह पत्थर पुंज प्रकट हो गया और उससे दिव्य स्वरूप नारी का प्रकट हो गया। पर सद पद पावन शोक न सावन, प्रकट भई तप पुंज सही। पर
सद पद पावन शोकन सावन, प्रकट भई तप पुंज सही।
देवी अहल्या प्रकट हो गई, पत्थर के रूप में पड़ी थी, परंतु भगवान के चरण की रज लगने से वे दिव्य शरीर प्राप्त हो गया और उनके शरीर से प्रकाश पुंज निकलने लगा। आज की स्त्रियां भी अपने शरीर को चमकाना चाहती हैं, अपने शरीर का तेज बढ़ाना चाहती हैं और अपने शरीर का तेज बढ़ाने के लिए ब्यूटी पार्लर में जाती हैं और एक एक डेढ़ डेढ़ इंच का मेकअप करती हैं। परंतु भक्तों, ये ब्यूटी पार्लर का मेकअप जो है 1, 2 या 5 घंटे तक रहता है। यदि वास्तविक तेज बढ़ाना चाहते हैं तो भगवान राम और कृष्ण के लिए तपस्या करनी चाहिए। पर सदपद पावन शोक न सावन, प्रकट भई तप पुंज सही।
पर सद पद पावन शोकन सावन, प्रकट भई तप पुंज सही।
जय हो। देवी अहल्या प्रकट हो गई, साक्षात भगवान राम उनके सामने खड़े हैं। भगवान को देखकर उनके आंखों में आंसू आ गए हैं। कुछ बोलना चाहती हैं, स्तुति करना चाहती हैं, लेकिन अबला नारी के मुख से कुछ शब्द नहीं निकल रहे हैं।
और भगवान की कृपा को देखकर हर्ष के अश्रु निकल रहे हैं। अहल्या अपनी धीरज को धारण करती हैं, भगवान राम को स्तुति करती हैं। हे प्रभु, हे राजीव लोचन, हे कमल नयन, हे कमल लोचन, आपके नेत्र कमल के समान, आप परम सुंदर, सर्वाति सुंदर, आज मुझे आपका दर्शन हो गया। अहल्या ने एक बहुत सुंदर बात कही। संसार की नारियों को ये ध्यान में रखना चाहिए। अहल्या ने कहा, प्रभु जब मेरे पति ने मुझे श्राप दिया तब मुझे ऐसा लगा कि उन्होंने बहुत गलत किया। मेरे पति जब मुझे डांटते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है। जब श्राप दिया था तो मेरे मन में बहुत घृणा हुई कि मेरा पति ऐसा है, मुझे श्राप दे दिया। लेकिन प्रभु आज मुझे पता चला कि मेरे पति ने श्राप नहीं, मुझे वरदान दे दिया। क्योंकि यदि मेरे पति ने मुझे श्राप नहीं दिया होता तो करोड़ों करोड़ों जन्मों तक आपका दर्शन नहीं हो पाता। धन्य है मेरे पति का श्राप, आज आप मेरे सामने खड़े हैं। मुनि श्राप जो दीना अति बल कीना, मुनि श्राप
जो दीन्हा अति भल कीन्हा,
परम अनुग्रह में माना। कहते हैं कि मेरे मुनि ने, मेरे पति ने जो श्राप दिया बहुत सुंदर काम किया है। इस प्रकार देवी अहल्या भगवान राम को स्तुति कर रही हैं। स्तुति से भगवान प्रसन्न हुए, कहने लगे, अहल्या जो चाहिए वह मांग लो। तब अहल्या कहती हैं, प्रभु मुझे तो मांगना भी नहीं आता है, क्या मांगू आपसे है? कितनी सुंदर बात बताई। हम लोग भगवान से 1 करोड़ रुपए मांगते हैं, करोड़ रुपए खर्च हो जाते हैं, वही दुखी के दुखी रह जाते हैं। गाड़ी मांगते हैं, बंगला मांगते हैं, फिर भी दुखी। हमें भगवान से क्या मांगना चाहिए ये भी हमको नहीं पता है। मतलब प्रभु आपसे क्या मांगू, मैं तो कुछ नहीं जानती हूं। यदि आपको देना ही है तो मेरा मन रूपी भंवरा, भक्तों भंवरे का स्वभाव होता है वह कमल की परागरज में बहुत आसक्त होता है। भंवरा कमल की परागरज में आसक्त होता है और जब संध्या का समय होता है, सूर्य अस्त होता है, तब कमल बंद हो जाता है और भंवरा परागरज में इतना आसक्त होता है, कमल बंद हो जाता है, मर जाता है, लेकिन परागरज को नहीं छोड़ता।
बोले हे प्रभु, आपको यदि देना ही है तो मेरा मन रूपी भौरा आपके चरण रज रूपी पराग रज में निरंतर आसक्त बना रहे, आपके चरणों में पड़ा रहे, इतना आशीर्वाद दे दीजिए। इस प्रकार भगवान श्री रामचंद्र ने अहल्या का उद्धार किया। भक्तों, भगवान ने अहल्या का उद्धार किया, ये बात तीनों लोक में फैल गई। आचार्यगण अपने शास्त्र में लिखते हैं कि भगवान राम की चरण रज उस पत्थर पर पड़ने से वह पत्थर नारी बन गई। और जब भगवान राम का वनवास हुआ और दंडकारण्य के ऋषि मुनियों को पता चला कि जिनके चरण की रज पत्थर को लगने से पत्थर नारी बन गई, तो दंडकारण्य के कुछ ऐसे ऋषि मुनि थे जो भावुकता में आकर वैराग्य संन्यास ले चुके थे, लेकिन संन्यास लेने के बाद शादी करने की इच्छा हो गई। अब समाज वाले तो स्वीकारते नहीं हैं। तो जब पता चला भगवान राम आ रहे हैं तो दंडकारण्य के ऋषि मुनि अपने घर पर पत्थर लेकर तैयार रख दिए, भगवान राम आएंगे, चरण स्पर्श कराएंगे, नारी बन जाएगी, शादी कर लेंगे। जिसको गोरी पत्नी चाहती थी वह सफेद पत्थर, काली पत्नी जो चाहते थे काला पत्थर है। सब लोग पत्थर ढूंढने लगे कि राम आएंगे, चरण स्पर्श कराएंगे, पत्नी प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार भगवान राम अहल्या का उद्धार किए, जनकपुर में पहुंचे। जैसे ही जनकपुर में विश्वामित्र लेकर पहुंचे, जनक जी आए, भगवान राम की दिव्य छवि को देखकर मोहित हो गए हैं। जो देह से परे हैं ऐसे विदेह राज जनक भी आज भगवान को मनाने लगे कि हे प्रभु, मेरी बेटी का विवाह यदि इस लड़के से हो जाए तो मेरा जीवन धन्य बन जाए। बहुत सुंदर रहने के लिए आवास दिया। भगवान राम और सीता का पुष्प वाटिका में मिलन हुआ। जब भगवान श्री रामचंद्र का सीता के साथ पुष्प वाटिका में मिलन हुआ और राम की दृष्टि प्रथम बार सीता के ऊपर गई, भगवान राम मोहित हो गए। लेकिन भगवान राम ने लक्ष्मण से जो बात कही है भक्तों, बोले लखन लखन, रघुकुल के किसी भी क्षत्रिय का मन पराई स्त्री पर नहीं जा सकता है। मुझे मेरे कुल के ऊपर विश्वास है, इस सूर्य वंश, इस रघुकुल के ऊपर मुझे विश्वास है कि इस रघुकुल के किसी भी व्यक्ति का मन पराई स्त्री के ऊपर नहीं जा सकता है। आज मेरा मन उस सीता के ऊपर गया है, इसका अर्थ है कि वह सीता लखन तेरी भाभी बनने वाली है।
अन्यथा मेरा मन उस स्त्री के ऊपर जा ही नहीं सकता है। भगवान राम को विश्वास था कि ये मन कभी भी पराई स्त्री पर नहीं जा सकता, और आज पराई स्त्री पर गया तो वो पराई नहीं, आज नहीं तो कल अपनी होने वाली है। लखन को कह दिए। तो इस प्रकार भगवान राम और लक्ष्मण एक दिन वहां पर रुके। दूसरे दिन इस संसार के भूमंडल के समस्त राजा महाराजा वहां पर आकर बैठे। शिव जी का पिनाक धनुष था। भक्तों, ये धनुष भगवान शिव ने परशुराम जी को प्रदान किया था और परशुराम जी ने राजा जनक को प्रदान किया। जनक जी को वह शिव जी का धनुष जब अपने घर पर लाना हुआ तब 10,000 सिपाहियों को भेजा था, हट्टे गट्टे मोटे 10,000 सिपाही उस धनुष को उठाए तब जाकर होम डिलीवरी हुई। इतना बड़ा शिव जी का धनुष था और उसका नाम था पिनाक। लेकिन आश्चर्य की बात यह थी, राजा जनक के घर पर वह धनुष पड़ा रहता था। एक दिन राजा जनक की कन्या सीता अपने मंदिर को साफ कर रही थी और देखा धनुष के नीचे बहुत मिट्टी लगी हुई थी। तो देवी सीता ने अपने बाएं हाथ की एक उंगली से धनुष को ऊपर किया और नीचे कपड़ा मार दिया। और जनक जी ने सहसा यह दृश्य देख लिया। बोले, जिस धनुष को घर पर लाने के लिए 10,000 हट्टे गट्टे सिपाही रखे गए थे और उस धनुष को मेरी बेटी ने एक उंगली से उठा लिया, निश्चित ये कोई साधारण कन्या नहीं, ये तो भगवान की साक्षात शक्ति है? और भगवान की शक्ति का विवाह भगवान के साथ ही होना चाहिए, राजा जनक ने ठान लिया। और भगवान कौन है ये कैसे जानने में आएगा? तब राजा जनक ने सोचा कि ये धनुष सीता ने उठाया और यदि कोई व्यक्ति इस धनुष को उठा देगा तो वही साक्षात भगवान होगा। इसलिए राजा जनक ने प्रण ले लिया कि जो व्यक्ति शिव जी के पिनाक को उठाएगा और इसके ऊपर प्रत्यंचा चढ़ाएगा वही मेरी बेटी सीता का वर बनेगा। सीता के साथ विवाह करने के लिए देश विदेश से अनेक राजा महाराजा उस सभा में आए। विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेकर आए। राम लक्ष्मण विश्वामित्र का जैसे ही उस सभा में प्रवेश हुआ, तुरंत जनक जी अपने आसन से नीचे उतर गए और विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को उच्च आसन प्रदान किए। यहीं से राजा महाराजाओं की ईर्ष्या शुरू हो गई। बोले ये कल के दूध पीते लड़के हमसे उच्च स्थान पर बैठे हैं। और सारे राजा महाराजा हंसी उड़ाने लगे, बोले ये दूध पीते बच्चे धनुष तोड़ेंगे। लक्ष्मण जी बिल्कुल क्रोधित हो रहे थे। उस समय समस्त राजा महाराजा अपने अपने मन में सोचने लगे। समस्त राजा महाराजा गजानन गणपति महाराज को मनाने लगे कि हे गणेश जी, यदि आज मेरे हाथ से यदि ये धनुष टूट गया तो मैं आपको 1 किलो लड्डू चढ़ाऊंगा। और गणेश जी यदि मेरे हाथ से नहीं टूटा तो एक कृपा तो कर ही दीजिए कि और किसी के हाथ से न टूटे तो 2 किलो चढ़ाऊंगा। मेरे हाथ से नहीं टूटे कोई बात नहीं, लेकिन और किसी से नहीं टूटना चाहिए। सभी राजा महाराजा सोचते थे पहले मेरी बारी आए और मैं उठाकर तोड़ दूं। और उसी समय राजा जनक के मंत्री ने इशारा किया, बंदी मागध गण आए और ऐलान किया, देश विदेश से आए हुए राजा महाराजा कान खोलकर सुन लो, ये शिव जी का पिनाक धनुष राहु के समान है। और हे राजा महाराजाओं, आप सब की शक्ति चंद्रमा के समान है। जो व्यक्ति इस शिव जी के पिनाक को उठाकर उन पर प्रत्यंचा चढ़ाएगा, इस दुनिया में जिसका स्वरूप अद्वितीय है, जो सबसे सुंदर है, ऐसी सीता का विवाह उस राजा के साथ कराया जाएगा। आप जानते नहीं हो, ये धनुष समस्त धनुषों में श्रेष्ठ है। ये धनुष आप सबकी शक्ति को माद कर देगा, नष्ट कर देगा। सबसे बलवान धनुष है, सबसे भारी धनुष है। लेकिन हमें विश्वास है ये धनुष यदि राहु के समान है तो आप सभी राजा महाराजाओं की शक्ति चंद्रमा के समान है। नृप भुज बलु विदु शिव धनुराऊ, करऊं कठोर विदित सब काहू।
तो शिव धनुराहु गौर कठोर विदित सब का।
नृप भुज बलु विदु शिव धनुराऊ, गरऊ कठोर विदित सब काहू। हे राजाओ, आपकी शक्ति चंद्रमा के समान है, ये धनुष राहु के समान। जनक जी के बंदी मागधगण बड़े बुद्धिमान थे। जैसे ही वे बोलने लगे कि आपकी शक्ति चंद्रमा के समान है, सभी राजा महाराजा अपनी मूछ के ऊपर हाथ घुमाने लगे, हैं? अपना कॉलर ठीक करने लगे, अपनी भुजा चढ़ाने लगे, क्योंकि ये हमारी प्रशंसा कर रहे हैं कि हमारी शक्ति चंद्रमा के समान है। लेकिन वह मूर्ख राजा महाराजा जनक जी के दूतों की बात को समझ नहीं पाए। वो वास्तव में ये कहना चाहते थे, चंद्रमा को कोई अपनी शक्ति नहीं होती है, चंद्रमा सूर्य के तेज से प्रकाशमान होता है। वैसे हे राजा महाराजाओ, ये आपकी शक्ति नहीं है, ये तो आपके बीच में सूर्य वंश के रघुकुल दीपक भगवान राम बैठे हैं, इसलिए आप सब लोग चमक रहे हो। नृप भुज बलु विदु शिव धनुराऊ, गरऊ कठोर विदित सब काहू।
धनुराहु गर्व कठोर विदित सब काहू।
ये धनुष परम पराक्रमी है। यह सुनकर जनक जी के मंत्री ने आदेश दे दिया कि अब स्वयंवर प्रतियोगिता शुरू की जाए। पहले एक राजा महाराजा, एक राजा खड़ा हुआ, अपनी भुजाओं को दिखाते हुए, बाहुबल दिखाते हुए, अपनी जांघ को ठोकते हुए धनुष की ओर आगे बढ़ा और आसानी से धनुष को उठाना चाहता था। लेकिन जैसे ही उन्होंने धनुष को हाथ लगाया, उनको एहसास हुआ धनुष ने उनसे प्रयास किया, धनुष को उठाने की बात तो दूर ही, हिला भी नहीं पाया। बहुत प्रयास किया, उपवास हुआ, दूसरा राजा खड़ा हुआ, तीसरा, चौथा, पांचवा, अनेकों राजाओं ने प्रयास किया, लेकिन धनुष तिल भार भी नहीं हिला। जब एक राजा से धनुष नहीं उठा तब पार्टनरशिप में शुरू किए हैं, दो राजा मिलकर बोले चलो दो मिलकर करते हैं, फिर आगे हिसाब कर लेंगे।
दो राजा एक साथ खड़े हुए धनुष को उठाने के लिए, लेकिन फिर भी नहीं हिला पाए। तीन तीन राजा, चार चार, पांच पांच। गोस्वामी जी ने ऐलान किया, एक साथ 10,000 राजा खड़े हुए। भूप सहस्त्र सब एक ही बारा, लगे उठावन टरही नटारा। कहते हैं एक नहीं, एक साथ 10,000 राजा महाराजा खड़े हुए उस धनुष को उठाने के लिए, और दसों हजार राजा महाराजाओं ने अपना हाथ धनुष के ऊपर रख दिया। विचार कीजिए, 10,000 राजा महाराजा, 20,000 हाथ, और 20,000 हाथ से धनुष को पकड़ा, वह धनुष कितना लंबा होगा। एक साथ 10,000 राजा महाराजाओं ने उस पिनाक धनुष को उठाने का प्रयास किया, लेकिन वह धनुष वैसे ही नहीं हिला जैसे कोई कामी किसी सती नारियों के ऊपर अपने वचन का प्रहार करता है। जैसे किसी कामी के वचन का प्रभाव सती नारी के ऊपर नहीं होता है, वैसे 10,000 राजा महाराजाओं का प्रभाव उस धनुष के ऊपर नहीं हुआ। भूप सहस्त्र सब एक ही बारा, लगे उठावन टरही नटारा। विगति न शंभु चराचर कैसे, कामी वचन सती मन जैसे। एक साथ 10,000 राजा महाराजा खड़े हुए और 10,000 राजा महाराजाओं ने अपना बाहुबल लगाया। 10,000 राजा महाराजा मिलकर भी धनुष को उठाने की बात तो दूर रही, उसको तिल भार भी हिला नहीं पाए। तब तुरंत राजा जनक को क्रोध हुआ, अपने आसन पर खड़े हो गए। बस, अब और उपहास न हो तो अच्छा है। देश देश के भूपति नाना, मैंने देश देश और विदेश से यहां पर क्षत्रिय राजा महाराजाओं को बुलाया था। मैं ये भी जानता हूं कि इस सभा में बड़े बड़े देवता मनुष्य का रूप लेकर बैठे हैं, लेकिन इस धनुष को उठाने की बात दूर रही, आप सब लोग मिलकर इस धनुष को हिला भी नहीं पाए।
मैंने ये सोचा था कि इस पृथ्वी पर बड़े बड़े वीर हैं, लेकिन आज मुझे पता चला परशुराम जी का फरसू चलने के बाद इस पृथ्वी पर कोई वीर नहीं बचा है। वीर विहीन मही में जानी, आज यह पृथ्वी वीरों से खाली हो चुकी है। इस सभा में सब लोग नपुंसक बैठे हैं। जब इस प्रकार से राजा जनक ने कहा तब लक्ष्मण जी से नहीं रहा गया। भगवान रामचंद्र जी सभा में बैठे हो और किसी की यह हिम्मत कि नपुंसक कह दे, वीर विहीन कह दे। जनक जी के इस वचन को सुनकर लक्ष्मण जी वैसे ही खड़े हुए जैसे किसी सर्प की पूंछ के ऊपर पांव आते ही सर्प खड़ा हो जाए। अनंत शेष के अवतार लक्ष्मण जी अपने स्थान पर खड़े हो गए। बस महाराज बस, अब एक शब्द भी आके आपके मुख से आगे न निकले। जिस सभा में रघुकुल का एक दिन का बालक भी यदि बैठा हो, उस सभा में कोई इस प्रकार का शब्द बोलने की हिम्मत नहीं करता। और आज इस सभा में रघुकुल शिरोमणि भगवान राम बैठे हैं और आप ऐसे वचन बोल रहे हैं। अरे आपका ये शिव धनुष तो क्या बड़ी चीज है। यदि मेरे बड़े भाई राम मुझे आज्ञा दे तो इस शिव धनुष को नहीं, पूरे ब्रह्मांड को गेंद की तरह उठा लूं और उसके पटक कर टुकड़े टुकड़े कर दूं। यदि मेरे बड़े भाई मुझे आज्ञा दे तो इस शिव धनुष को उठाकर 100 गौ तक दौड़ कर चला जाऊं। यदि मेरे भाई मुझे आज्ञा दे तो इस शिव धनुष को उठाकर उसके टुकड़े टुकड़े कर दूं, और यदि ऐसा न कर पाऊं तो धनुष बाण त्याग दूं और जीवन भर हाथ में कटोरा लेकर भीख मांगूं। प्रभु आप इस जनक को कहिए अपने शब्द को वापस खींचे या आपके चरण में क्षमा याचना मांगे। लक्ष्मण जी बिल्कुल क्रोधित, उस सभा में सन्नाटा छा गया है। और जनक जी को भी एहसास हुआ थोड़ा जरूरत से ज्यादा बोल दिया मैं है। और उस समय लक्ष्मण जी जोर जोर से बोलने लगे, सारे दिग्गज कांपने लगे, ये पृथ्वी डोलने लगी। और लक्ष्मण जी बार बार कहने लगे, प्रभु आप ऐसे चुपचाप क्यों बैठे हो, आप कुछ बोलिए, कुछ कीजिए। अपने बड़े भाई राम को कहने लगे, आप कुछ नहीं बोल रहे हो इस सभा में। भगवान राम ने लक्ष्मण को इशारा किया, लखन। लक्ष्मण ने कहा, प्रभु मैं इतना लाल लाल हो गया, इतना क्रोध आ गया और आपको कुछ नहीं हो रहा है।
भगवान राम ने इशारा करते हुए कहा, लखन, रोज सुबह जब सूर्य का उदय होता है ना, तो सूर्य के उदय के पहले लालिमा आती है। सूर्य उदय होने से पहले लालिमा आती है। लखन, लालिमा आ चुकी है, थोड़ी ही देर में सूर्य उदय होने वाला है, लेकिन गुरु की आज्ञा होनी चाहिए ना। ये बाजू में विश्वामित्र की आज्ञा नहीं है, बिना गुरु की आज्ञा के मैं क्या करूं। जब इस प्रकार से लखन जी कहे, योग्य समय को देकर विश्वामित्र जी ने राम को आज्ञा दी कि राम जाओ, उठहु राम भंजऊ भव चापा। हे राम, जनक जी की प्रतीक्षा को तोड़ दो, उनके संशय को मिटा दो, धनुष को उठा लो। गुरुदेव के चरणों में आशीर्वाद लेकर भगवान श्री रामचंद्र खड़े हुए हैं। गोस्वामी जी कहते हैं, मानो वैसे लग रहा है जैसे आकाश में छोटा सा सूर्य खड़ा हो गया है। उदित उदय गिरि मंच पर रघुकुल बाल पतंग, उदित उदय गिरि मंच पर
रघुबर बाल पतंग।
भगवान श्री रामचंद्र बहुत सुंदर लग रहे हैं। धीरे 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 अपना कदम धनुष की ओर आगे बढ़ा रहे हैं और जैसे जैसे भगवान राम धनुष की ओर आगे बढ़ रहे हैं, सुनैना की चिंता बढ़ रही है, देवी सीता का विरह बढ़ रहा है। देवी सीता मन ही मन में समस्त देवी देवताओं को मना रही है, गणेश जी को मना रही है, शिव जी को मना रही है कि आज इस राम से यह धनुष टूट जाए और मेरे पति बन जाए। हरे राम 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 सीता राम राम राम,
हरे राम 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 सीता राम राम राम,
हरे राम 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 सीता राम राम राम।